नमस्कार। जब jhuth bolne ki saza स्वयं भगवान को मिली, एक बात ध्यान रखना, झूठ झूठ होता है, चाहे सामान्य इंसान हो उसे भी झूठ की सजा भुगतनी पड़ेगी और चाहे भगवान हो उसे भी झूठ की सजा भुगतनी पड़ेगी। शुरुआत में झूठ आपको अच्छा लगता है, शुरुआत में आपको झूठ खुशियां देता है, लेकिन अंत जीरो है। जब अंत में सच्चाई सामने आएगी तो आपका पतन निश्चित है, आपकी हार निश्चित है। भगवान स्वयं भगवान ने यह सीख दी है इंसान को कि जब झूठ बोलने के लिए स्वयं भगवान को सजा मिल सकती है तो आम इंसान क्या चीज। इसलिए जीवन में जितना हो सके jhuth mat bolna. आपको शुरुआत में खुशियां मिल जाएगी, लेकिन जब उसकी सच्चाई सामने आएगी तो आपका क्या होगा, कौन आप पर विश्वास करेगा? और जब उसकी आपको सजा भुगतनी पड़ेगी तो वो बहुत बड़ी सजा आपके लिए हो सकती है। एक छोटी सी स्टोरी मैं आपको बताऊंगा कि भगवान को सजा कैसे मिली। जब शुरुआत में सृष्टि की उत्पत्ति हुई तो भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा लड़ाने लगे एक बात पर कि कौन हम में से श्रेष्ठ हैं, कौन हम में से बड़ा है और कौन पहले पूजा जाना चाहिए। दोनों में वाद विवाद होने लगा और वाद विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों में युद्ध होने लगा। दोनों की तरफ से दिव्यास्त्र चलने लगे और जोर से लड़ाई चलने लगी। तो पूरी सृष्टि और देवताएं डर गए कि अगर ये दोनों युद्ध करेंगे तो इस सृष्टि का क्या होगा, इस धरती का विनाश हो जाएगा। तो सभी देवताएं मिलकर भगवान शिव के पास जाते और भगवान शिव को कहते कि हे प्रभु, ये लड़ाई रोकिए, इन दोनों में जो श्रेष्ठ बनने की होड़ है उसको रोकिए प्रभु, रोकिए। तो भगवान शिव वहां जाते हैं और एक अग्नि स्तंभ के रूप में वहां खड़े होते हैं। भगवान शिव ब्रह्मा जी और विष्णु जी दोनों को कहते हैं कि इस अग्नि स्तंभ पर जो लास्ट में नीचे जाकर आएगा वही सबसे श्रेष्ठ होगा। भगवान विष्णु भी नीचे जाते हैं, लेकिन वो लास्ट तक नीचे नहीं जा पाते, वो वापस ऊपर आ जाते और भगवान शिव को कहते कि हे प्रभु, मैं नीचे नहीं जा पाया और मैं आधे रास्ते से लौट आया। भगवान ब्रह्मा भी उस नीचे के छोर में जाते हैं, लास्ट सीमा तक जाते हैं, लेकिन वो भी नहीं पहुंच पाते। उनको रास्ते में केतकी फूल मिलता है। तो ब्रह्मा के दिमाग में आइडिया आता है, वो केतकी फूल से कहते हैं कि तुम मेरे साथ चलो और भगवान शिव को कहना है कि हम इस अग्नि स्तंभ के लास्ट तक जाके आए। जब वो भगवान शिव के सामने जाते हैं दोनों ब्रह्मा जी और केतकी फूल, तो भगवान शिव से कहते हैं कि हम लास्ट नीचे तक, इस अग्नि स्तंभ के नीचे तक जाके आए हैं। भगवान शिव ब्रह्मा जी का झूठ पकड़ लेते हैं और उनको कहते हैं कि आप झूठ बोल रहे हो। भगवान शिव ब्रह्मा जी को श्राप देते हैं, jhuth bolne ki saza देते हैं कि आपको सृष्टि में कोई नहीं पूजेगा। एक छोटे से झूठ की इतनी बड़ी सजा। आप देखो आज भगवान विष्णु, भगवान शिव इस सृष्टि में कितने पूजे जाते हैं, लेकिन भगवान ब्रह्मा को कौन पूछते हैं? तो भगवान ब्रह्मा शिव जी के सामने माफी मांगते हैं। तो भगवान शिव कहते हैं कि कोई बात नहीं, लेकिन जब भी यज्ञ होगा ना तो आपको गुरु के रूप में पूजा जाएगा। तो ब्रह्मा जी ने अपनी गलती मानी। फिर भगवान शिव ने केतकी फूल को भी सजा दी कि जब भी मेरी पूजा होगी तो तुम मेरी पूजा में कभी शामिल नहीं होगे। तो जब भी भगवान शिव की पूजा होती है ना तो केतकी फूल का प्रयोग नहीं होता। तो जब झूठ की सजा स्वयं ब्रह्मा को मिल सकती है, स्वयं केतकी फूल को मिल सकती, तो आप क्या चीज हो? इस कथा से अपन यही सीख सकते हैं कि jhuth bolne ki saza कितनी बड़ी मिल सकती है। शुरुआत में आपको अच्छा लगता है, शुरुआत में आप बहुत अच्छे अच्छे फील करते हो, यार वाह। शुरुआत में हो सकता है आपको छोटा मोटा फायदा भी मिले, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए तो आपको नुकसान ही मिलेगा। ब्रह्मा जी को देख लो, पूरे विश्व में, पूरी सृष्टि में कोई नहीं पूछता है। एक छोटी सी भूल, एक छोटी सी गलती के कारण, एक छोटा सा झूठ के कारण, अगर वो झूठ नहीं बोलते तो आज जैसे भगवान विष्णु, भगवान शिव को पूजे जाते हैं, वैसे ही ब्रह्मा जी को पूजा जाता। लेकिन उनका एक झूठ उनकी पूरी लाइफ खराब करके चला गया। तो आपका एक झूठ आपकी पूरी लाइफ खराब कर सकता है।